कुंडली में बुध अशुभ हो तो किस प्रकार से प्रभाव करता है, इसके बारे में आज बात करते हैं। कुंडली में अगर बुध अशुभ हो तो कैसे लक्षण होते हैं व्यक्ति के, किस प्रकार का व्यक्ति होता है, किस प्रकार का उसका आचरण होता है और क्या दुष्प्रभाव उसके आते हैं। कुंडली में जो बुध है वो आपकी नर्व्स से सीधा संबंध रखता है। कुंडली में जो बुध है वो आपकी बिटिया, आपकी बहन, इससे संबंध रखता है। बुआ की बेटी, रियल सिस्टर, कजन सिस्टर, आपकी बेटी। और बुध आपके दांतों पर भी आधिपत्य रखता है। बुध आपकी बुद्धि पर, डिसाइसिव स्टेट पर बहुत ज्यादा प्रभाव रखता है। बुध आपके जीवन में आने वाली हर एक ड्यूअलिटी, यानी एक जगह पे आके खड़े हो गए, अब क्या करूं क्या ना करूं, जो मानसिक ड्यूअलिटी है वो भी बुध के खराब होने का लक्षण है। तो इसको ठीक कैसे करें? अब पहली बात, आपकी अगर जीवन में कोई समस्या है बुध से संबंधित और आपके पास कुंडली नहीं है तो आप कैसे जानें कि ये प्रॉब्लम बुध के कारण है, वो भी मैं आपको बताता हूं। आप क्या करें, आप अपनी बहन की लाइफ देखें, उनकी अगर जीवन में, वैवाहिक जीवन में कोई या संतान के पक्ष में कोई जीवन में ऐसी समस्या है, या उनकी शादी में विलंब हो रहा है, या वैवाहिक जीवन में परिस्थितियां खराब हैं, या आर्थिक परिस्थितियां खराब हैं, तो आप उनकी हेल्प करें। सबसे पहली बात, ये सबसे अच्छा उपाय है। 9 साल की कन्याएं, उनसे जितने भी छोटी कन्याएं होती हैं 9 साल से, वो सभी बुद्ध स्वरूपा ही होती हैं, वो मां दुर्गा स्वरूपा ही होती हैं। मां दुर्गा की शरण में जाएं, दुर्गा सप्तशती का पाठ करें या करवाएं। उसके साथ में 9 कन्याओं को हलवा आदि कुछ भी जो है भेंट करें। नवरात्र में कन्या पूजन सभी करते हैं, जो नहीं करते हैं और उनको लगता है कि बुध के कारण कोई समस्या है तो जरूर कर लें। अगर आपके दांतों में समस्या आनी शुरू हुई है तो आप समझ लीजिए कि आपका बुध खराब हो गया है। उसके लिए आप एक तो डेंटिस्ट के पास जरूर जाएं, क्योंकि जो प्लैनेट को करना है उसको आप खुद ही कर दें। अगर आपको लग रहा है आपके दांतों में थोड़ी समस्या है तो पहले जाएं। उसके साथ में अगर आपके मानसिक ड्यूअलिटीज बहुत ज्यादा हैं तो आप क्या करें, हरी मूंगी लें। हरी मूंग की दाल जो होती है उसको आप रात को मंगलवार को भिगो के रख दें, सुबह उसे छत पे डाल दें। एक मुट्ठी दाल लें और सुबह उसे छत पे डाल दें और साथ में पंछियों के लिए पानी रखें। तो कबूतर जैसे जैसे उस हरी मूंग की दाल को खाएंगे आपके बुध के दुष्प्रभाव दूर होंगे। उसके साथ में दुर्गा शब्द, दुर्गा, ओम ह्रीं दुम दुर्गाय नमः, इस बीज मंत्र का आप जाप करें।
अगर बुध की महादशा भी है और कुपित भी है बुध, तो क्या होगा? आपकी रातों की नींद डिस्टर्ब होगी, आपका पेट, आपका डाइजेशन डिस्टर्ब होगा और उसके साथ में आपका नर्वस डिसऑर्डर्स आपको आएंगे। तो उसके लिए आप क्या करें? उसके लिए सबसे अच्छा उपाय आपको बताता हूं। किन्नर होते हैं ना, किन्नरों को आप दान करें और उसके साथ में यदि आपके विवाह में भी विलंब हो रहा है ना, तो भी आप बुध के कारण अगर विवाह में विलंब हो रहा है तो आप ये उपाय कर सकते हैं। हरा कपड़ा लें, हरे कपड़े लेके, हरी चूड़ियां लेके उनको कुछ दक्षिणा के साथ में किन्नर को किसी को दान करें। ये बहुत ही अच्छा उपाय है। यदि बुध को और यानी बुध फाइनेंस, बुध के कारण फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स आ रही हैं तो आप भगवान गणपति की पूजा करें। गणपति स्तोत्र की कोई भी गणपति मंत्र, कोई भी गणपति स्तोत्र, उनकी पूजा करें, वो उसका स्तवन करें और आप देखेंगे कि आपके जीवन में अचानक से परिवर्तन आने शुरू हो गए। ये जो मैंने हरे मूंग की बोली है ना, ये हर एक चीज में कारगर है।